इस प्रकार के पत्र में फॉर्मल लेंग्विज का परियोग किया जाता है इनमें तथे और आंकडे दिये जाते हैं समान्यत है वाके छोटे होते हैं जिनका इस पस्ट अर्थ होता है सबसे पहले हम जोब लेटर की बात करते हैं नोकरी के लिए पत्र जोब लेटर में सबसे पहले उपर एड्रस लिखा जाता है सेल्फ एड्रस जैसे कि इसमें लिखा हुआ है सी वन फोटी फाइव ये ब्लोक और मकान नमबर है सी ब्लोक वन फोटी फाइव मकान नमबर हाउस नमबर कॉलोनी है आदर्श नगर जैपूर में ये है और एड्रस के बाद हम इसमें लिखते हैं डेट जैसे इसमें लिखा हुआ है जैनुवरी फिफ्ट टूथाजन ट्वेंटी फिर नीचे हम जिस भी ओफिस को ये लेटर लिखते हैं उसके जो हेड होते हैं उसका उनकी पोस्ट जो है वो हम यहाँ पर लिखते हैं जैसे मान लिजी हम किसी सीनियर सेकंडरी स्कूल के प्रिंसिपल को लिखते हैं तो यहां हम लिख देंगे principal, अगर secretary को लिखते हैं तो यहां लिख देते हैं secretary, जैसे अपने उपर लिखा है principal तो फिर यहां पर school का नाम लिख देंगे, जैसे प्रताब senior secondary school, makrana, जहां पर भी यह school इस्तित है, वहां पर लिख देंगे, नीचे subject लिखेंगे, application for the post of और यहां post लिख देंगे, मान लिजिए आप teacher, English teacher के लिए job चाहते हैं, तो आप यहां पर लिख देंगे, post of an English teacher, letter के हर parts के number होते हैं, अलग-अलग, यहां body में हम लिखेंगे, I would like to bring to your kind attention, I would like to का मतलब होता है, कि मैं, would like की जगा आप want का परियोग भी कर सकते हैं, I want to bring to, I would like, would like का मतलब होता है, want, दोनों में से किसी भी एक word का परियोग आप यहां पर कर सकते हैं, I would like to bring to your kind attention, towards the above mentioned subject, मैं आपका ध्यान उपरोक्त वरनित विशे की तरफ आकर्शित करना चाहता हूं, की, that, की, I have come to know, मेरे जानने में आया है, through the advertisement, विज्ञापन के माध्यम से, जो published in Rajasthan Patrika, जो प्रकाशित हुआ था Rajasthan Patrika में, on Monday, स्वमवार को, 20 को, स्वमवार को Rajasthan Patrika में, जो आपका विज्ञापन प्रकाशित हुआ था, उस विज्ञापन के through, के माध्यम से, मेरे यह जानने में आया है, की, that की, one post of, की, if के बाद हम post लिख देंगे, माली जी इंग्लिस टीचर की हम post चाते हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे, an English teacher is lying vacant, यानि की रिक्त पड़ी हुई है, in your institute, आपकी संस्ता में, I offer my candidature, my qualification, मेरी qualification is regarded, जैसे की मांगी गई है, is mentioned below, बायो डाटा, यहाँ नीचे बायो डाटा लिखा हुआ है, उसमें वरणित है, I have a good academic record, मेरा अच्छा academic record रहा है, sectionic record मेरा बहुत अच्छा रहा है, with good experience of three years, अच्छा, तीन सालों का अनुभव, तीन सालों के अच्छे अनुभव के साथ, मेरा जो sexic record है, वो बहुत अच्छा है, you are therefore, requested to give me a chance, तो इसलिए, आपसे यह प्रार्थना की जाती है, कि मुझे मोका दे, to serve in your institute, आपके institute में सेवा करने का मोका मुझे प्रदान करे, and I assure you, और मैं आपको आस्वस्त करता हूँ, आस्वासन दिलाता हूँ कि, I will do my best, मैं अपना सर्वत्तम प्रियास करूँगा, I will do my best, I shall ever be grateful to you, मैं इस कारिये के लिए आपका हमेशा अभारी रहूँगा, I shall ever be grateful to you for this act of kindness, इस भले कारिये के लिए मैं आपका हमेशा हमेशा अभारी रहूँगा, Thanking you, धन्यवाद, सै धन्यवाद, with regards, सै सम्मान, yours sincerely, यहाँ पर हम नाम लिख देंगे, जो भी नाम आपको question में दिया जाता है, सबसे पहले अपना name, फिर नीचे father का नाम, पापा का नाम, पिता का नाम, date of birth यहाँ लिख देंगे, अपना address लिख देंगे, qualification, आपकी जो qualification है वो लिख देंगे, BA, BA, MA, BA, जो भी आपकी, BAC, BA, MSC, BA, जो भी आपकी qualification हो यहाँ पर हम लिख देंगे, work experience, आपको कितने साल का कारिय का अनुभव है, आपने उपर लिखा था, three years का, तो यह three years का कारिय का अनुभव आपको यहाँ लिखना है, three years, interest आपका किन-किन चीजों में है, जैसे आपकी hobby क्या है, तो वो यहाँ पर हम लिख देंगे, आपको singing में interest है, dancing में है, writing में है, reading में है, किस में है, वो यहाँ पर लिख देंगे, cell phone number यहाँ पर लिख देंगे अपना और नीचे email address लिख देंगे, तो यह letter था, job के लिए, next हम बात करते हैं, शिकायती पत्र की, for complaints, शिकायत के लिए पत्र कैसे लिखा जाता है, जनरली हम शिकायत करते हैं, in sanitary condition की, यहन की गली मुहले में जो गंदगी होती है, उसकी शिकायत करते हैं, ban the use of loudspeaker, loudspeaker का उप्योग जो है, उसको परतिबंद करने के लिए हम शिकायत करते हैं, lack of school facilities, school में, अगर सुईधाओं की कमी हैं, तो water electricity problem, अगर पानी और बिजली की problem होती है, तो हम शिकायत करते हैं, generally इन्ही topics पर हम शिकायत करते हैं, और भी बहुत सारे शिकायते हो सकती हैं, हम यहाँ देखेंगे कि किस तरह से शिकायती पत्र जो है, वो रिखा जाता है, सबसे पहले हम इसमें address लिखते हैं, C.145, आदर्शनगर, मकराना, January 5, 2020, फिर यहाँ पर हम लिख देंगे, नीचे, जिस भी office को हम लिख रहे हैं, उस office को लिखेंगे, सबसे पहले उनकी post लिखेंगे, head की, जैसे मान लिखेंगे, अगर पालिका के chairman को लिख रहे हैं, तो यहाँ post लिख देंगे, the chairman, department हम लिख देंगे, municipal corporation, और जगए लिख देंगे, मकराना, फिर इसमें हम subject लिखेंगे, subject अगर आप, जो भी आपकी समश्या है, उसमें for लगा करके आप लिख सकते हैं, मान लिजए, insanitary condition अगर आपकी समश्या है, गंदगी की हालत है, महले में, तो आप लिखेंगे for insanitary condition, अगर हम ban करवाना चाहते हैं, use of loudspeaker को तो लिख देंगे for ban the use of loudspeaker, अगर आप school facilities में कुछ कमी पाते हैं, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, for lack of school facilities, अगर आप water electricity में से एक में problem अगर आप देखते हैं, तो आप लिख देंगे for water supply problem या electricity supply problem, जो भी हो वो आप यहाँ पर subject में लिख देंगे, sir या madam यहाँ पर हम लिखते हैं, और फिर हम अपना later start करते हैं, लिखना, with due respect, I would like to bring to your kind attention towards the above-mentioned subject, subject, तो सविने निवेदन करके आपका ध्यान में उपरोक्त वरनित विशे की तरफ आकर्शित करना चाहूंगा, कि we are facing many problems in our locality, we are facing, हम सामना कर रहे हैं, अब किन चीजों का सामना कर रहे हैं? अगर आप महले का नहीं लिखना चाहते हैं, गाओं का लिखना चाहते हैं, तो आप लिख सकते हैं, अगर आप कस्बे का लिखना चाहते हैं, तो लिख सकते हैं, अगर city का बताना चाहते हैं, तो आप लिख सकते हैं, इन आवर city, यहां बीच में आपको पेपर में से देख करके दो या तीन लाइन्स जो हैं, वो लिखनी हैं, कि एक्जाम पेपर में किस तरह की प्रोब्लम्स आपको बताई हुई हैं, उससे रिलेटेड यहां पर जो भी प्रोब्लम्स हैं, वो हम लिख देंगे, यहां पर word limits का बिल्कुल हम ध्यान रखेंगे, क्योंकि इतना meter अगर आप लिख देते हैं, तो 80 words हो जाते हैं, तो आपको ज़्यादा इसमें नहीं लिखना है, थ्री, फॉर sentences are enough, अगर आप यहां पर तीन या चार sentences लिख देंगे, तो यह काफी है, दो समस्यां लिख देते हैं, और लिख सकते हैं, यहां नीचे फिर हम लिखेंगे, we have returned to the authorities many times, हमने इस समस्या के बारे में बहुत बार अधिकारियों को लिख दिया है, but all in when, प्रंतु सब व्यर्थ रहा, I hope you will consider the matter positively, और मैं आशा करता हूं कि आप इस मामले को सकारात्मक रूप से, इस मामले पर सकारात्मक रूप से विचार करेंगे, you are therefore requested आपसे इसलिए प्रार्थना की जाती है, to solve our problems, हमारी समस्या का समधान करने की as soon as possible, जितना संभव हो सके उतना जल्दी, जितना जल्दी संभव हो सके हमारी समस्या का समधान करने की आपसे प्रार्थना की जाती है, सह धन्यवाद, thanking you, yours faithfully x, y, z, यहाँ पर आप नाम अपना लिख सकते हैं, जो paper में दिया हुआ हो, वह है, third is में हम देखते हैं business letter, व्यावसाई एक पत्र, इस परकार के पत्र समानेत है, एक व्यावसाई, दूसरे व्यावसाई को लिखता है, यह order, बुक्तान या replacement के लिए लिखे जाते हैं, यह हम letter for order, एक order हम देते हैं, business letter में, किस तरह से लिखेंगे, सबसे पहले में sirs, gupta and brothers, चोड़ारास्ता जेपूर, हम उनका address लिख देंगे, जिनको, यह अपना address होगा, जो हम लिख रहे हैं, में sirs, gupta and brothers, चोड़ारास्ता जेपूर, फिर इसमें date लगा देंगे, March 5th, 2020, इसक sirs, karma and brothers, Mumbai, फिर यहाँ नीचे subject लिख देंगे, for supply of, अब जो जो चीज़ें आपको चाहिए, माल लिजे बुक्स चाहिए, तो for supply of books, अगर आपको होजरी का समान चाहिए, तो for supply of होजरी, goods, अगर आप जूते चपल मंगवाना चाहते हैं, shoes, clothes मंगवाना चाहते हैं, तो clothes, वो हम यहाँ पर लिख देंगे, dear sir, यह उनको संभोधन करेंगे, we are your regular customers, and appreciate your good services, हम आपके regular customers हैं, और appreciate करते हैं, प्रसंसा करते हैं, आपकी your good services, आपकी अच्छी सेवाओं की हम प्रसंसा करते हैं, please supply the things unlisted below, please supply कीजिए, वो चीजे जो unlisted, मतलब जिनकी list यहाँ पर नीचे दी हुई है, उन चीजों की, यहाँ पर हम देख सकते हैं, three columns हैं, first, second, third, fourth में, आपको जो जो चीजें चाहिए, उन चीजों का नाम यहाँ पर आप लिख देंगे, और उनकी जो quantity है, या संख्या है, वो आप यहाँ आगे, अगले कोलम में लिख देंगे, आप books की supply के संजीव पास बुक, इंगलिस, class 12, यहाँ पर संख्या लिख देंगे, 500, pieces, 500, और आप लिख सकते हैं, यहाँ पर excellent, इंगलिस पास बुक, 500, तो यहाँ पर आप लिख देंगे, 500, इस तरह से आप लिखते जाएंगे, order देते जाएंगे, और फिर यहाँ नीचे हम लिख दे delivery, आपको payment जो है, वो हम delivery के बाद में, case यानि की रोकड दे देंगे, please don't send defective pieces, करपया, आप जो defective pieces हैं, वो ना भेजें, जो खराब हैं, वो खराब चीज ना भेजें, thank you, sir, धन्यवाद, yours faithfully, x, y, z, faithfully, इसमें x, y, z, लिख दिया, अपना, नाम और नीचे लिख दिया, प्रोप्राइटर, letter for replacement, next अब लेते हैं, अगर आपको कोछीज खराब मिल जाती है, और आप उसको बदलवाना चाहते हैं, तो एक letter के मध्यम से, आप इस तरह से उनको सूचना दे देंगे, इसमें भी address लिखा हुआ है, C145, आदर्शनगर, जैपूर, इसमें तारीक भी January 5th, 2020, जिस दिन हम लेटर लिख रहे हैं, उस दिन की तारीक, फिर इसमें उनका नाम लिख देंगे हम, जिस शौप से आपने ये खरीदा था, Mr. Sharma and Brothers, Mumbai, subject यहाँ पर लिख देंगे, for replacement of, आपने माल लिजिए कि, computer खरीदा हो, तो आप लिख देंगे, computer, टीवी खरीदा है तो लिख देंगे, टीवी, LED खरीदा है तो लिख देंगे, LED, washing machine, refrigerator, जो कुछ भी आपने खरीदा है, या replacement आप करवाना चाहते हैं, उस चीज को आप यहाँ पर लिख देंगे, और फिर नीचे संभोधित करेंगे, dear sir या madam, और नीचे हम लिखेंगे, I regret, हमें खेद है, मुझे खेद है, to inform you, आपको सुचित करके, that की, आपको सुचित करके मुझे खेद है कि, last month, पिछले महीं ने, I bought a TV, मैंने एक टेलिवीजन खरीदा था, या मैंने एक computer खरीदा था, from your firm, आपकी firm से, आपकी दुकान से, wide case memo number 13, जिसका case memo, यानि की receiver जब हम लेते हैं, तो case memo हमें मिलता है, उसका number हम बता देंगे, 13, dated, जिसमें तारिक है, तारिक बता देंगे, कौन सी तारिक को खरीदा था, कौन सी तारिक को खरीदा था, वो तारिक बता देंगे, 16, 2000, December, 16, 2019, it has stopped working, इसने काम करना बंद कर दिया है, इसने काम करना बंद कर दिया है, it has already been repaired to, इसकी एक बार पहले भी मरमत की जा चुकी है, by the engineer, engineer of the company, company के engineer के द्वारा पहले भी इसकी मरमत की जा चुकी है, you are therefore requested to replace it at the earliest, जल्दी से जल्दी आप इसको replace करने की आप से प्रार्थना की जाती है, please take a quick action, कृपया, एक quick action आप ले, बहुत तेजी से, thanking you, yours faithfully, XYZ, अपना नाम जो है, वो यहाँ पर लिख देंगे, जो भी paper में दिया हुआ है, सामाने तरह निमन चीज़ों को replace किया जाता है, computer, tv, washing machine, led, और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, तो यहाँ यही matter आप लोगों को याद करना है, बीच में एक चीज़ है, बस thing वो आपको बदलनी है, subject में और यहाँ आई बोटा, यहाँ blank में, thing का नाम आपको लिखना है, यह later आपको काम कर जाएगा, प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, और अपने दोस्तों को भी शेर कीजिए, thanks for watching, जै हिंद, जै भारत!